क्या 20 अक्टूबर को संडे के दिन सुप्रीम कोर्ट खुलवाया जाएगा? योगी बाबा की सरकार यदि 20 अक्टूबर को बहराइच के आरोपियों के घरों पर बुलडोजर चलाती है तो योगी के विरोधी क्या करेंगे? जमीयत उलेमा ए हिंद क्या करेगा? 20 अक्टूबर को संडे है और संडे को सभी अदालतें बंद रहती हैं, तो क्या योगी बाबा के विरोधी संडे को सुप्रीम कोर्ट खुलवाएंगे? इसलिए लोगों में रोमांच है। अब आपको बताते हैं पूरी कहानी। बहराइच कांड के मुख्य आरोपी अब्दुल हमीद के घर पर अब बुलडोजर गरजेगा। दूसरे दंगाइयों के घरों पर भी चलेगा पीला पंजा। जब से ये खबर आई है तब से लोगों के मन में एक रोमांच है। रोमांच इसलिए क्योंकि इस बार बुलडोजर सुप्रीम कोर्ट के बुलडोजर ना चलाने के निर्देश के बावजूद चलेगा। बुलडोजर के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट पहुंचे जमीयत उलेमा ए हिंद की मर्जी के खिलाफ चलेगा। लोगों के मन में ये सवाल है कि जब सुप्रीम कोर्ट कह चुका है कि किसी आरोपी या दोषी के घर पर बुलडोजर नहीं चलाया जा सकता, तो फिर योगी सरकार कैसे बहराइच दंगे के आरोपियों के घर पर बुलडोजर चलाने की तैयारी कर रही है? तो चलिए आपको बताते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के निर्देश के बावजूद क्यों बहराइच में आरोपियों के घरों पर बुलडोजर चलाने की तैयारी की जा रही है। लेकिन ठहरिए, उसके पहले आपको ये बता दें कि आखिर सुप्रीम कोर्ट ने बुलडोजर एक्शन पर कहा क्या था। सुप्रीम कोर्ट ने 17 सितंबर को हुई सुनवाई में बुलडोजर पर अंतरिम रोक जारी रखी थी, लेकिन उसने ये भी कहा था कि सार्वजनिक सड़कों पर, वाटर बॉडी या रेलवे लाइन की जमीन पर अतिक्रमण से बने मंदिर, मस्जिद या दरगाह जो कुछ भी है, उसे तो जाना ही होगा, क्योंकि पब्लिक ऑर्डर सबसे ऊपर है। तो अब पीडब्ल्यूडी का मानना है कि बहराइच में दंगाइयों के जो घर हैं वो नियमों के खिलाफ बने हैं। नियम के मुताबिक सड़क से इन घरों की जितनी दूरी होनी चाहिए उतनी नहीं है। ये घर नियम ताक पर रखकर सड़क की सीमा के अंदर बना लिए गए हैं, इसलिए अवैध है। लोक निर्माण विभाग का कहना है कि बहराइच में महसी की तरफ जाने वाला मुख्य मार्ग महाराजगंज कस्बे से निकला हुआ है। इस मार्ग का चौड़ीकरण होना है। ऐसे में 50 मीटर के दायरे में जो भी अवैध निर्माण है उसे हटाने की तैयारी की जा रही है। इसके लिए नाप जोख का काम काफी पहले किया जा चुका है। प्रशासन का कहना है कि वहां अतिक्रमण होने के चलते अंधा मोड़ बनता जा रहा है, ज्यादा दुर्घटनाएं हो रही हैं और ये जगह दुर्घटना क्षेत्र बनता जा रहा है। ऐसा न हो, इसलिए अतिक्रमण हटाओ अभियान चलाया जा रहा है। आपको बता दें कि इस अतिक्रमण में महसी तहसील क्षेत्र के महाराजगंज कस्बे में हुई हिंसा के मुख्य आरोपी अब्दुल हमीद का घर भी आ गया है, इसलिए अब जल्द ही उस घर पर योगी सरकार का बुलडोजर चलने जा रहा है। आपको बता दें कि अब्दुल हमीद वही नामजद आरोपी है जिसके घर में रामगोपाल मिश्र की गोली मारकर हत्या की गई थी।
इसके पहले अब्दुल हमीद समेत 23 लोगों को अतिक्रमण हटाने का नोटिस जारी किया गया था। इसमें 20 घर मुसलमानों के और तीन घर हिंदुओं के हैं। पीडब्ल्यूडी ने इन्हें तीन दिन का समय दिया था और ये अवधि 19 अक्टूबर को खत्म हो रही है। उसके बाद प्रशासन कार्रवाई करेगा। मतलब ये कि अब्दुल हमीद सहित दूसरे दंगाइयों के घरों पर अब कभी भी योगी बाबा का बुलडोजर गरज सकता है। अगर ये न्यूज़ एनालिसिस आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।